नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज के द हिंदू न्यूज़पेपर में एक टॉपिक मेंशन्ड है, इसको हम GS paper number one geography से लिंक करेंगे। एक कॉन्सेप्ट जानेंगे avalanche का, ठीक है। आपने कई बार एक कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे, कई बार क्लियर नहीं होता है, तो मैं आपको बहुत ही सिंपल शब्दों में ये समझाने वाला हूँ। हुआ क्या है दोस्तों, कश्मीर के अंदर जो Gulmarg नाम की जगह है वहाँ पर लोग जाते हैं, बर्फ़ पड़ रही है तो वहाँ पर स्कीइंग वगैरह भी करते हैं। हुआ क्या, जो रशिया से कुछ लोग आए थे वहाँ पर स्कीइंग करने के लिए, घूमने के लिए, तो Russian skiers कहीं ना कहीं दोस्तों इस avalanche की चपेट में आ गए और इस avalanche की चपेट में आने की वजह से एक Russian स्कायर की जान चली गई। बाकी यहाँ पर जो दूसरे व्यक्ति थे वो इंजर्ड हैं, ठीक है, घायल हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ऐसा पूरा का पूरा ग्रुप था यहाँ पे फॉरेन स्कायर्स का जो वहाँ पर स्कीइंग वगैरह कर रहे थे, लेकिन एकदम से avalanche आया जिसकी चपेट में ये सब आ गए। बात है कल की, थर्सडे की, लगभग दोपहर एक बजे के आसपास की बात यहाँ पर बताई जा रही है, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको क्लियर की गई। बाकी जो हेलीकॉप्टर वगैरह हैं वो वहाँ पर लाए गए ताकि जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो चलाए जाएं, लोगों को बचाया जाए। तो पूरी तरह से लोगों को बचाया, बट फिर भी बचाते बचाते भी एक इंसान की जान चली गई। जिस इंसान की जान गई है उनका नाम एंटन था। ये बात यहाँ पर इस हमारे न्यूज़ आर्टिकल में मेंशन की गई। तो ये दोस्तों हमारा न्यूज़ आर्टिकल है, ये तो हो गई हमारी खबर जो चर्चाओं में है। लेकिन अगर हम इसी खबर को एग्जामिनेशन की न्यूज़ के हिसाब से देखें कि भाई हाँ एग्जाम में क्या चीज़ें बन सकती हैं, तो उसके बेसिस पर आपको पता होना चाहिए avalanche होता क्या है, क्यों इतना ये खतरनाक होता है। अच्छा, आपने दोस्तों लैंडस्लाइड के बारे में पढ़ा होगा, भूस्खलन जिसको बोलते हैं, जब ऊपर पहाड़ पे से या ऊपर जो धरती है वो खिसक जाती है नीचे की साइड में, धरती नहीं मतलब जो लैंड का एक छोटा सा एरिया है वो खिसक जाता है, नीचे गिर जाता है, नीचे जो भी चीज़ है उसको दबा देता है, कई बार घरों पे गिर जाती है वो, इंसानों की जान चली जाती है उसके अंदर में। वही लैंडस्लाइड जैसा ही दोस्तों avalanche होता है। अब avalanche होता क्या है, इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या है, अगर कुछ लिखने के लिए आए तो क्या लिखोगे? तो avalanche बेसिकली यहाँ पर अचानक से क्या होता है, जो बर्फ़ होती है, जो हमारा स्नो है, आइस है, वो एकदम से नीचे ढहना स्टार्ट हो जाता है, उसी को avalanche बोलते हैं, ठीक है। बात ही हो गई दोस्तों। अब avalanche होता कैसे है, कई सारी चीज़ों की वजह से। भाई टेम्परेचर, मान लो एक बर्फीला पहाड़ है, अब टेम्परेचर लगातार बढ़ता चले जा रहा है, गर्मी बढ़ती चली जा रही है, तो वो पहाड़ पिघलेगा, है ना, उसमें लूजनेस क्रिएट होगी, ढीला होगा, जो हिस्सा है वो टूटकर नीचे गिर जाएगा। गिरेगा नहीं गिरेगा, जब वो गिरेगा तो वो avalanche कहलाएगा, ठीक है, वो डेब्रिस सब नीचे आना स्टार्ट होगा। तो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से, हैवी स्नो हो, स्नोफॉल होने की वजह से और बाकी सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ जो हो रही हैं आजकल, उसकी वजह से भी जो एवलांचेस हैं वो आते रहते हैं।
ठीक है, एवलांच क्या होता है ये समझ में आ गया। अब दोस्तों एवलांच तीन प्रकार के होते हैं, ध्यान रखना। नंबर वन, रॉक एवलांच। इसके अंदर में क्या होता है, जो हमारी चट्टानें वगैरह हैं वो खिसक जाती हैं पहाड़ पे से, आप देख पाओगे ऊपर एक बहुत बड़ा हिस्सा बर्फ का टूट कर नीचे की साइड में गिर गया। अब जो ये तूफान आया ना इतना भयंकर इसके गिरने से, वो एवलांच कहलाएगा। इसमें रॉक एवलांच हो सकती है जब चट्टान टूट के गिर जाए, आइस एवलांच हो सकती है जब बर्फ़ टूट के गिर जाए, डेब्रिस एवलांच हो सकती है जब यहाँ पे हमारे ऊपर जो पत्थर हैं, कंकड़ हैं या मिट्टी है वो लूज होकर नीचे गिरनी शुरू हो जाए। तो ये तो होगा इसके तीन प्रकार। अब आपसे क्वेश्चन बन सकता है या इंटरव्यू के एस्पेक्ट से भी पूछा जा सकता है कि आपने देखा होगा कि हाल की हाल ही में एक एवलांच का इंसिडेंट हमने देखा, आपको क्या लगता है कि इसके पीछे क्या क्या कारण हो सकते हैं? तो आप ऐसे लाइन से कई सारे कारण बता सकते हो कि नंबर वन कि यहाँ पर जो वेदर कंडीशंस हैं वो भी मैटर करती हैं। अगर मान लो बर्फ़ ज़्यादा पड़ गई या टेम्परेचर में ज़्यादा बदलाव हो गया या हवाएं बहुत तेज़ चल गई या बारिश हो गई, तो इन सब चीज़ों की वजह से ऊपर जो बर्फ़ है वो ढीली पड़कर नीचे गिर सकती है, तो इनकी वजह से एवलांच वाली कंडीशन बन सकती है। तो ये तो हो गया कारण नंबर वन। फिर सेकंड कारण स्लोप कंडीशंस। कई बार यहाँ पर कह सकते हो कि जो हमारा पहाड़ होता है जिस पे बर्फ़ जमा हुई है उसके नीचे जो ढलान होता है बिल्कुल खड़ा ढलान होता है, ऐसे ना होके ऐसे होता है। तो दोस्तों वो भी एक कंडीशन बन जाती है जिसकी वजह से जो बर्फ़ है ऊपर से सीधा नीचे गिरती है। फिर उसके बाद में थर्ड रीज़न है स्नो पैक कंडीशंस। क्या होता है, बर्फ़ पड़ी, स्नोफॉल हुआ, बर्फ़ बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो गई, एकदम सॉलिड होके टाइट हो गई। अब क्या हुआ, बीच बीच में काफ़ी सारी जो लेयर्स हैं वो कमज़ोर पड़ जाती हैं और लेयर्स कमज़ोर होने पड़ने की वजह से वहीं से वो पूरा का पूरा जो हिस्सा है वो टूट कर नीचे की साइड गिर जाता है। तो ये भी एक कारण है। फिर आता है ह्यूमन एक्टिविटी। जो लोग वहाँ पर जा रहे हैं घूमने, स्कीइंग करने, स्कायर्स होते हैं, स्नो मोबाइलर्स होते हैं या दूसरे लोग होते हैं, तो उनका जो मूवमेंट हो रहा है लगातार चलते जा रहे हैं वो, तो उस मूवमेंट की वजह से भी एवलांचेस क्रिएट हो सकते हैं। ये भी एक पॉसिबिलिटी है। ये हो गया हमारा फोर्थ। फिर आता है फिफ्थ रीज़न, नेचुरल इवेंट्स। जैसे भूकंप आ जाना, भूकंप आने की वजह से भी दोस्तों वो खिसक सकता है नीचे, सिंपल सी बात है। वॉल्केनिक इरप्शन, आसपास कहीं ज्वालामुखी है वो फटेगा तो उससे भी कहीं ना कहीं कंपन क्रिएट होगा, जिसकी वजह से भी वो जो एवलांच है वो देखने को मिलेगा, या रॉकफॉल हो गया, इन सब चीज़ों की वजह से एवलांच हो सकता है। तो ये हमारे हो गए मेन कॉजेज, यानी कि मेन कारण क्या है। यहीं पर आपसे एक और प्रश्न पूछा जा सकता है सामने कि आपको क्या लगता है एवलांच और लैंडस्लाइड दोनों के बीच में कुछ फर्क है या नहीं है, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? तो आपको क्या बताना होगा, सबसे पहले देखो लैंडस्लाइड और एवलांच दोनों में थोड़ा सा फर्क है। वैसे अगर आप देखोगे प्रोसेस तो वो सिमिलर है। फॉर एग्जाम्पल जब हम बात करते हैं लैंडस्लाइड की, भूस्खलन की, तो लैंडस्लाइड दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, जब एक बहुत बड़ा लैंड का एरिया टूट कर नीचे की साइड में गिर जाए। फॉर एग्जाम्पल ये हिस्सा ऐसे था, ठीक है, अब नीचे ग्रेविटी भी लग रही है, यह चटक गया ऊपर और चटकने की वजह से, क्रैक आने की वजह से थोड़ा थोड़ा अलग हो रहा था थोड़े समय से, और एकदम से अचानक से टूट कर ये नीचे गिर गया। तो यह हिस्सा टूट कर नीचे गिरना लैंडस्लाइड कहलाता है। अब लैंडस्लाइड में जो हिस्सा गिर रहा है वो मिट्टी है, कंकड़ है, मड है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन avalanche में स्पेशली avalanche जो है वो स्नोई रीजन्स में होता है जहाँ पे बर्फ़ पड़ रही है। avalanche आपका बर्फ़, हवा, इन सब चीज़ों से मिलकर बनता है, ठीक है। तो ये इन दोनों के बीच का एक छोटा सा डिफरेंस, अगर आपको डिफरेंस क्रिएट करना हो तो समझ गए।